पार्ट बारा मीठी सारंगी एक गाउं में एक सारंगी वाला आया वह सारंगी बहुत अच्छी बजाता था रात में जब उसने सारंगी बजाना शुरू किया तब गाउं के बहुत से लोग इकठा हो गए सारंगी की मीठी आवास और सारंगी वाले की सारंगी बजाने की कला से गाउं के लोग दंग रह गई सब लोग कहने लगे कैसी मीठी सारंगी है अहा कितना आनंदा रहा है महीं पास में वैठा हुआ भोला भी लोगों की ये बातें सुन रहा था बहमन ही मन कहने लगा इन लोगों को सारंगी बहुत मीठी लगी लेकिन मेरा तो मुँ मीठा हुआ ही नहीं ये सब चूठे हैं थोड़ी देर पार उसने सोचा कि शायद सारंगी वाले के पास बैठने से मुँ मीठा हो जाए इसलिए वह सारंगी वाले के पास चाकर बैठ गया रात के तीन चार बजे जब सारंगी वाले ने गाना बजाना बंद कर दिया तब लोगों ने सारंगी वाले से कहा महराज आपकी सारंगी बहुत ही मीठी है हमें बड़ा ही आनन्द आया दो-चार दिन यहीं ठहरिये ये बाते सुनकर भोला मन ही मन जुन्जलाया और बोलने लगा ये लोग जूर तो नहीं बोल सकते सारंगी मीठी जरूर है पर मुझे न जाने स्वाद क्यों नहीं आया तब तक रात ज्यादा हो गई थी इस कारण लोग घर नहीं गए वहीं चौपाल में सो गई सारंगी वाले ने भी सारंगी पर खोली चड़ाई और उसे अपने सिरहाने रखकर सो गया पर भोला को चैन कहां था जब लोग नीन में खर राते लेने लगे तब उसने चुपके से उठकर वह सारंगी उठा ली और उपर का खोल उतार कर उसे जीब से चाटरा कुछ स्वाद नहीं आया अब उसने सारंगी को खूब हिलाया उसके चेद को मुँ के पास लगाकर मुँ में उडेला पर सारंगी से एक भी मीठी बूंद नहीं निकले वह लोगों की बेवकुफी पर बहुत ही जुझलाया अब की बार उसने सारंगी को गाउं से बाहर दूर ले जाकर फैंक दिया वह लोगों की बेवकुफी पर हस्ता हुआ अपनी जगे पर आकर चुप चाप सो गया सवेरा होने पर जब सारंगी अपनी जगे पर नहीं मिली तो सब लोग और सारंगी वाला बड़े दुखी हुए लोग कहने लगे बड़ी मीठी सारंगी थी पता नहीं कौन ले गया भोला इस जूठी बात को ना सुन सका और हुस्से से बोला क्या खाक मेठी थी मैंने तुसे अच्छी तरह चाटा था उसमें जरा भी मिटास नहीं थी तुम सब लोग जूठे हो और बाबा जी के खुशामत करते हो लोगों ने पूछा परसारंगी है कहां उसने कहा गाओं के बाहर पड़ी है लोगों ने भोला की बेवकुफी पर सिर पीट लिया